हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Education में। सभी मित्रों को शुभ प्रभात। आज के दिन की सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। बात करेंगे 69000भर्ती कोर्ट अपडेट के बारे में। कोर्ट अपडेट में आप सभी को पता है कि अपने केस की सुनवाई 25 को नियत की गई है, 25 फरवरी को सवा दो बजे से। और इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि हमने कई इम्पॉर्टेंट वीडियोस में आपसे यही बात की है और अभ्यर्थी भी लगातार इसके लिए प्रयासरत हैं कि 25 को एजी की सुनिश्चितता तय की जाए, यानी 25 को एजी महोदय उपस्थित हों कोर्ट में और सीनियर अधिवक्ता भी मौजूद हों। अब इनकी मौजूदगी पर क्या प्रश्न चिन्ह बना है कि सुनिश्चित हैं, ये आप लोगों को तय करना है कि 25 को एजी आते हैं तो उसका क्या इफेक्ट पड़ता है। क्योंकि अभी मैं कुछ बात करूंगा गंभीर कि 25 की सुनवाई के बाद डेट मार्च में सिर्फ और सिर्फ दो ही डेट हैं जो लगने वाली हैं, यानी कि मार्च में भी ऑर्डर रिज़र्व होता हुआ नहीं दिख रहा है, ये एक प्रश्न चिन्ह है। ठीक है, तो 25 को एजी आएंगे और वो अपनी बात स्पष्ट तरीके से सरकार की बात अपने जरिए रखेंगे कोर्ट रूम में। और रेगुलर सुनवाई, एक बार मैंने यहाँ लिखा है, लगातार सुनवाई पर जोर देना ही देना पड़ेगा, क्योंकि एक दो तीन चार सुनवाई में जो ये लोग फिक्स कर रहे थे ऑर्डर या जिस तरीके से बोल रहे थे जल्दी होना चाहिए जल्दी होना चाहिए, लगा लगभग पंद्रह दिनों से ज़्यादा खींचा जा चुका है ये मैटर और अभी भी कोई संभावित डेट नहीं है, कोई फिक्स्ड डेट नहीं है कि इसी दिन ही ऑर्डर रिज़र्व हो जाएगा या इतनी जल्दी सुनवाई कंप्लीट हो जाएगी। वो तो पच्चीस को ही सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि विपक्ष की तरफ से मिश्रा जी बोलेंगे या एच एन सिंह साहब शुरू करेंगे। ये विपक्ष की रणनीति है, वो कभी शेयर करते नहीं। हालांकि आप लोग एक ऑडियो सुन रहे हैं जो पुराना है, सीधी और स्पष्ट बात बोल रहा हूँ, एक ऑडियो है वो पुराना है, उसको लेकर कई ढेर सारे लोग उसको क्रियाकलाप में ला रहे हैं क्योंकि कुछ है नहीं बोलने के लिए, तो यही सब चीज़ चलाएंगे और दूसरे को मानसिक भ्रमित करेंगे। सीधी और स्पष्ट बात बोल रहा हूँ, ठीक है ना। न मैं विपक्ष के कभी किसी चीज़ को यहाँ पर उजागर करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है मानसिक प्रताड़ना स्वयं तक झेलनी ज़्यादा बेटर है दूसरों तक पहुँचाने की अपेक्षा। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा आप लोगों को, क्योंकि कोई भी ऑडियो कब का उठा के कोई किसी के सामने परोस दे क्या पता, और इन सारी चीज़ों को मानसिक भ्रमित करने के लिए आपके समक्ष रखा जा रहा है। अब उन लोगों का क्या है, वीडियो चलानी है, वीडियो पे व्यूज़ लेना है, बस अपना काम करना है और कुछ नहीं हो सकता। संवेदना प्रकट कर देंगे दो चार शब्दों में कि हाँ ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, हाँ लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, बस यही सब होता है, फलान ढिकान, यही क्रियाकलाप हो रहा है आज के समय में, ठीक है ना। जब कोई आपके पास तथ्य नहीं है, कोई मैटर नहीं है, तो ये सारी चीज़ें क्यों करते हैं? और आप जैसे लोगों की वजह से ही, आप जैसे यूट्यूब वालों की वजह से ही लोग मानसिक अवसाद के ग्राहक हो रहे हैं, ग्रहण कर रहा है मानसिक अवसाद उनको। तो कृपया आपसे निवेदन है कि जब कुछ भी तथ्य ना रहे, कोई भी न्यूज़ ना रहे तो वीडियो ना ही बनाएँ, वो ज़्यादा बेहतर होगा। ठीक है, व्यूज़ के चक्कर में किसी को मानसिक प्रताड़ित करना उचित नहीं है। अब दूसरी बात, लगातार सुनवाई पर जोर देने की सबसे इंपॉर्टेंट बात होनी चाहिए। जो सही चीज़ें उसको वैलिडेट करके बात करें तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। और ट्विटर पर एकजुटता का तो असर दिख ही रहा है। आप लोगों का एक व्यक्तिगत दिखाऊंगा कि लोग किस तरीके से अपनी बात रख रहे हैं। अब रोज़गार है नहीं किसी के पास, स्वरोजगार या किस तरीके से बेरोजगारी में अपने क्रियाकलाप कर रहे हैं। अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार भर्तियों ने विशेष तरीके से आप देखते होंगे, आए दिन फेसबुक पर पोस्ट अब ज़्यादा इसको लेकर गंभीरता से उजागर हो रही है। जब से हमने उनहत्तर हज़ार भर्ती पर एक विशेष पोस्ट दिखाया था कि एक अभ्यर्थी ने रोड के किनारे बैठकर सामान बेचा, उससे काफ़ी इफेक्ट पड़ा है और मैक्सिमम पोस्ट ऐसे ही क्रिएट किए जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप लोगों की ये एकजुटता कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है। आप लोग इन सारी चीज़ों पर ध्यान देते हैं, हमारे वीडियोस को ध्यानपूर्वक समझते हैं। किसी का भी हो, मैं सराहना नहीं लेना चाहता कि मेरा ही वीडियो देखते होंगे आप, बहुत लोगों हैं, लेकिन उन सभी यूट्यूब वाले से भी ये मैं निवेदन करना चाहूँगा कि भैया विपक्ष की रणनीति आप नहीं जानते हैं, ठीक है ना, तो कुछ भी उठाकर मत डाला करिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं मानसिक अवसाद का एक कारण बनता है। फिर परेशान होते हैं बच्चे, क्योंकि मेरे पास कमेंट आते हैं, मैं वीडियो भी नहीं बनाता लेकिन फिर भी मुझे जवाब देना पड़ता है। मैं नहीं चाहता विपक्ष का कुछ भी बातचीत यहाँ पर करूँ, क्योंकि पॉजिटिव वे फॉरवर्ड ही हमको चलना है और विपक्ष की ऐसी तैसी हो रही है वो आपके समक्ष उजागर होगा, आज नहीं तो कल होगा, क्योंकि उन्होंने गलत तरीका अपनाया है, गलत रास्ते पर चले हैं, तो खामियाजा भी तो वो भुगतेंगे ही ना। तो इस चीज़ को लेकर सुनिश्चित रहिए, आप सही रास्ते पर चलते रहिए। मानसिक प्रताड़ित कर रहे हैं तो यही एक निवेदन है कि एक मैं शुरू से यही बोलता हूँ और आप लोग पुनः बोलूँगा कि अगर आपने एक ऑडियो सुना, आपने एक फेक पोस्ट देखा, तो उसको शेयर और साझा करने की क्या आवश्यकता है। सही चीज़ें तो आप लोगों से साझा होती नहीं है। जो सही चीज़ें आप लोगों के समक्ष लिया जाए, बोला जाए कि इसको शेयर करें, तो वो नहीं शेयर होगा। फेक पोस्ट बड़ी आंधियों की तरह चलती है और लोगों को मज़ा भी है कि फेक पोस्ट चल रही है, हमारा चल रहा है, ठीक है, तो इस पर थोड़ा लगाम लगना चाहिए। तो डेटों के प्रक्रम पर कुछ चर्चा करूंगा, लेकिन उसके पहले आप लोगों को दिखा दूं जो हमने एक पोस्ट बनाई थी आपके रोड किनारे एक उनहत्तर हज़ार भर्ती के अभ्यर्थी हैं। तो उसके बाद लगातार ये चीज़ ज़्यादा गंभीरता से होता गया और लोग देखिए बेरोज़गार हैं तो हैं, और इसको लिखना कोई शर्म वाली बात नहीं, क्योंकि ये गलती तो इनकी है नहीं, ये गलती युवा की नहीं, ये गलती अभ्यर्थी की नहीं, ये गलती है सरकारों की, ये गलती है सरकारों की राजनीति की, ये गलती है न्यायिक प्राधिकरण की, न्यायिक प्राधिकरण के क्रियाकलाप की। तो प्रश्न चिन्ह तो बनता है और ऐसे उजागर बड़े-बड़े पोस्टर के माध्यम से ही होगा तो ही बेहतर है।
जिस जिस जगह अभ्यर्थी अब निकले, अब रोड किनारे चौराहे पर ये पोस्टर बड़े बड़े लगाना ही, बैनर लगाना ही अब ज़्यादा उचित रहेगा, ताकि जो मंत्री नेता अब गुजरे वहाँ से, उनके घरों के सामने हर जगह ये लगाया जाए। कितना देखते हैं कि वो कितने मानसिक प्रताड़ित होते हैं इन सारी चीज़ों से कि नहीं होते हैं, करना पड़ेगा। और उनहत्तर हज़ार भर्ती की तरफ से देखिए अब यहाँ पर भी क्रियाकलाप आपको देखने को मिल रहा होगा कि कई महिलाएँ, कई बहनें अपनी तरफ से क्रियाकलाप करने की कोशिश कर रही हैं, अपनी बात रखने की कोशिश कर रही हैं। हालांकि क्रियाकलाप क्या है क्या नहीं है उससे नहीं मैटर, मेन मैटर है कि किस जगह पर ये पोस्टर रखे गए हैं, ये सबसे बड़ा मैटर करने वाला इफेक्ट है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें सबसे इम्पोर्टेंट है जो आपको यहाँ पे समझनी चाहिए। अब डेट डेट इतना लगता आया है अब तक कि लोगों को एक तरीका हो जाता है, वो सबसे पहले पूछते हैं कि सर अगली डेट ये लगने वाली है या अब कब लगेगी, रेगुलर सुनवाई तो हो नहीं रही है तो लंबी लंबी डेट लगने वाली है। तो उसी क्रम में एक पोस्ट है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती नेक्स्ट डेट पच्चीस फरवरी लगी है, उसके बाद अगली तारीख तीन मार्च लगेगी और उसके बाद सत्रह मार्च, क्योंकि आठ से पंद्रह मार्च तक कोर्ट बंद है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो आठ से पंद्रह मार्च तक कोर्ट बंद है तो अगली डेट ये सत्रह मार्च, ठीक है। इसके पहले का जो ये तीन मार्च है और पच्चीस के बाद और तीन के पहले यहाँ पर डेट क्यों नहीं लग सकता, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। और इतने लंबे लंबे डेट लगेंगे तो रेगुलर सुनवाई का औचित्य क्यों नहीं धारण किया जा रहा है, मेरा सबसे इम्पोर्टेंट बात है। तो पच्चीस को अगर एजी आते हैं तो सबसे पहले तो जल्दबाजी दिखाना ही दिखाना है कि भर्ती प्रक्रिया जल्द से जल्द जब विपक्ष के पास, आप खुद वीडियोस में बोलते हैं, विपक्ष के पास कोई लॉजिकल ग्राउंड नहीं है, कोई लीगल ग्राउंड नहीं है, तो इस भर्ती प्रक्रिया को तेरह चौदह महीने से फंसाया गया है, मतलब बेफिजूल का फंसाया गया है, और आने वाले कुछ सुनवाई तक तो कुछ महीने तो लगेंगे ही भी, और बेफिजूल के तथ्य पर ये भर्ती प्रक्रिया, मतलब अपना देश और अपने देश के न्यायिक प्राधिकरण भी इसी प्रकार से है कि कोई भी तथ्य नहीं हो, कोई मुंह उठाकर चला जाता है, केस दाखिल कर देता है और योग्य अभ्यर्थी, सही ईमानदार व्यक्ति फंसा रहता है। ये क्रियाकलाप सुधरना चाहिए और इस पर एक प्रश्न चिन्ह होना चाहिए कि कोर्ट बना देने से, जज को अपॉइंट करने से इससे कुछ नहीं होगा। होगा क्या कि केसों को अच्छी से जांच होगी, कोई भी दाखिल कर दे रहा किसी भी भर्ती प्रक्रिया के ऊपर, तो पहले उसका औचिक निरीक्षण हो, ऐसे नहीं हवाबाजी में कुछ भी देखा जाए और बेफिजूल की उनहत्तर हज़ार भर्ती को फंसाया गया। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसको बहुत गंभीरता से लेना होगा न्यायिक प्राधिकरण को, तो ही कुछ हो सकता है।
आने वाले समय में ये होगा, योग्य व्यक्ति जब एकदम परेशान हो जाएंगे, ईमानदार व्यक्ति जब परेशान हो जाएंगे, तो इसके ऊपर भी केस बनेगा कि जब आप लोग कोई भी केस को एक्सेप्ट करते हैं तो उसका अच्छे से डिटेल जानते हैं कि नहीं जानते हैं, कि बस परोसते जाओ अगली डेट, अगली डेट परोसते जाओ, इनको बुलाओ, रिश्तेदारी करो, मित्रवता व्यवहार करो, फिर अगली डेट दे दो। तो भैया यहाँ रिश्तेदारी नहीं चल रही है, लोगों को न्याय दो और लोगों को कोई मतलब नहीं है ना इन न्यायिक प्राधिकरण से अपना न्याय लेकर हटें, कोई ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर लंबी लंबी जगह पहुँचे। अब इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि मार्च में तो ऑर्डर रिज़र्व नहीं होने वाला, सीधी और स्पष्ट बात है। तो ये ऑर्डर कब रिज़र्व होगा इसका भी कुछ पता नहीं है, क्योंकि अगर रोस्टर मार्च में बदला गया तो फिर केस दोबारा से सुना जाएगा और आप लोग बस ऑडियो सुनते रहेंगे, फेक पोस्ट सुनते रहेंगे और दूसरे के वीडियोस को दूसरे शेयर करते रहेंगे और ख़ुद प्रताड़ित होंगे, दूसरों को भी प्रताड़ित करते रहेंगे। ये आपका व्यक्तिगत करना पड़ेगा फैसला आप लोगों को कि आप लोग किस दिशा में चल रहे हैं, ठीक है ना। मैं किसी के ऊपर कटाक्ष या किसी के ऊपर कुछ करना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन कुछ भी उठाकर कुछ भी आप लोगों के समक्ष परोस देना, उससे बचना चाहिए लोगों को। कई यूट्यूब वाले ऐसे भी हैं, मैं अपने आप को बहुत सही नहीं बोलता हूँ, लेकिन कई ऐसे भी मित्र हैं जो सही को सही बताते हैं, नहीं तो कुछ नहीं बोलते हैं, वो गलत दिखाने की आवश्यकता नहीं। और कई लोग हैं कि अपना दुकान तो चलाना ही है भैया, चलाते रहो, रोज़ बोहनी करनी है, तो उसमें मैं भी हो सकता हूँ। मैं अपने आप को बहुत स्पष्ट और बहुत ईमानदार और बहुत हरिश्चंद्र नहीं बता रहा हूँ, मैं भी हो सकता हूँ, मैंने भी किया है, और आने वाले समय में मुझसे भी हो सकती हैं कुछ त्रुटियाँ। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि मैं शुरू से जब से 69000भर्ती जुड़ा हुआ हूँ, मुझसे भी कई बार गलतियाँ हुई तो आपने उस गलतियों को उजागर किया है, आपने मुझे बताया है, तो मैंने आपका धन्यवाद ज्ञापन दिया है। तो गलतियों के ऊपर स्पष्टता ये कहने वाली बात नहीं है। मेरा मेन मुद्दा है आज के वीडियो में कि गलत तथ्य, ऑडियो और फेक पोस्ट को आगे न बढ़ने दें। विपक्ष की यही रणनीति है कि आपको मानसिक अवसाद में ग्रसित करा जाए और अपना दूसरी क्रियाकलाप किया जाए, ऑडियो वीडियो बना दिया जाए कुछ सहानुभूति वाला, फिर आप लोगों को घुमाकर उसी में रखा कर दूसरा कार्य किया जाए। तो ऐसे नहीं फंसना है, ये बात समझ लीजिए। दूसरी बात, एजी और सीनियर को वहाँ पर पहुंचकर ये बात स्पष्ट करनी है कि रोस्टर अगर अब चेंज हुआ तो भर्ती प्रक्रिया पर आपको ऑर्डर रिजर्व करना होगा। अब अगली बार सुनवाई नहीं करेंगे, ना पक्ष के बोलेंगे कुछ, ना विपक्ष के बोलेंगे। आप चाहे जितना समय ले लीजिए, ये बात होना चाहिए, सीधी और स्पष्ट बात है, कट टू कट बात होनी चाहिए। अब ये कोई यहाँ पर ज्ञान ना देना भैया कि न्यायिक प्राधिकरण पर जोर, अरे मुझे पता जोर नहीं दिया जा सकता, लेकिन इतना रोने वाली क्रियाकलाप तो नहीं हो सकती भैया।
ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि रोस्टर से पहले क्रियाकलाप अगर हो, ऑर्डर रिजर्व हो तो कहीं ना कहीं बेटर है। तो कब होगा? जब होगी रेगुलर सुनवाई, ठीक है ना। क्या होगा? रेगुलर सुनवाई। और 25 के बाद एक दो भी सुनवाई हो जाती है तो उम्मीद करूंगा कि विपक्ष की तरफ से जो एक कतार लगी है ना वकीलों की, वो ख़त्म हो जाए, क्योंकि उनको तो कुछ करना नहीं है, गठिया गठरी एक एक लेनी है हर महीने की, तो उस पर कहीं ना कहीं ध्यान देना चाहिए सरकार को और न्यायिक प्राधिकरण, न्यायिक प्राधिकरण को खास तौर पर। बाकी आपकी एकजुटता और आपका व्यक्तिगत निर्णय इन सारी चीज़ों पर रोकथाम के लिए ज़्यादा आवश्यक है। धन्यवाद।